नमस्कार दोस्तों, मैं प्रभात कुमार स्वागत करता हूं Prabhat Trading Service में। आज की वीडियो में मैं आपको देने वाला हूं nifty bank nifty का कल के लिए व्यू कि कल nifty bank nifty क्या करेगा। कल के डेट में निफ्टी और bank nifty के कौन से कॉल ऑप्शन और पुट ऑप्शन में होगी बड़ी कमाई, ये जानने वाले हैं आज की वीडियो में। इसी के साथ चार stock लेके आया हूं मैं आपके लिए जो कि कल आपको देने वाले हैं बहुत बढ़िया मोमेंट, ठीक है। सो वीडियो की बहुत इंटरेस्टिंग और दोस्तों हम इन डेप्थ analysis करेंगे चारों stocks की, nifty bank nifty की, तो वीडियो होगी बहुत इंटरेस्टिंग। स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो को और वीडियो का एम रखते हैं 3500 लाइक। दोस्तों हमारे प्रीवियस stock ने बहुत बढ़िया रिटर्न दिया आप लोगों को, तो उसके लिए इस वीडियो पे आप लोग को लाइक एम कंप्लीट करना है। तो लेट्स गेट स्टार्टेड। दोस्तों आइए हम समझते हैं nifty bank nifty का व्यू कि कल nifty bank nifty क्या कर सकता है। अच्छा, स्क्रीन के सामने आपको दिख रहे होंगे हमारे फ्राइडे stocks के परफॉर्मेंस, हमारे टेलीग्राम stocks के और हमारे यूट्यूब stock के, आप देख सकते हैं स्क्रीन पे। दोस्तों देखो निफ्टी क्या हो रहा है, निफ्टी फ्राइडे के सेशन में क्या हुआ, गैप अप हुआ, गैप अप होने के बाद गैप डाउन हुआ और गैप डाउन होने के बाद ये सस्टेन हुआ नहीं, ठीक है, ये नीचे चला गया, इसमें प्रॉफिट बुकिंग आ गई। आप सुनिएगा, अब यहाँ पे आपके पास देखो तीन सपोर्ट है, ठीक है। ये जो जोन पे खड़ा है यहाँ पे एक बहुत बड़ा क्रिटिकल सपोर्ट है। ये सपोर्ट, ये सपोर्ट कितने का है, ये आपका सपोर्ट है पंद्रह हज़ार का, फिफ्टीन थाउजेंड का। अब फिफ्टीन थाउजेंड अगर इसके ऊपर सस्टेन करता है, अगर निफ्टी सस्टेन करता है तो बाय अब करके चलना है। एसएल क्या रखना है, फोर्टीन थाउजेंड नाइन हंड्रेड सेवेंटी का, ठीक है, ये आपका एसएल हो जाएगा, या 80 कह लीजिए, क्योंकि आप बाय करते करते bank nifty आपका निफ्टी पंद्रह हज़ार बीस के आसपास तो पहुंच ही जाएगा, ठीक है। जो आपका फिर टारगेट होगा उस केस में वो होगा फिफ्टीन थाउजेंड एटी का, सेकेंड टारगेट वुड बी 15,140 का, ठीक है। इस केस में you can do one thing, you can just buy fifteen thousand call option, ठीक है, यानी at the at the money का आप कॉल ऑप्शन भी बाय करके चल सकते हैं इस निफ्टी का, ठीक है। अच्छा, अगर ये लेवल सस्टेन किया और करेगा करेगा जैसी रेंज बनाएगा ऊपर चला जाएगा, ठीक है, फिर से नए हाइज रीगेन कर देगा। हुआ क्या, देखो थोड़ा महाराष्ट्र में फिर से लॉकडाउन लगे हैं, लगने जा रहे हैं, ठीक है, वो भी है। और क्या कहते हैं, थोड़ा ग्लोबल सेंटिमेंट भी फ्राइडे को बिगड़ा था, इसलिए सेलिंग सेल ऑफ देख, देखने को हमको मिला था। तो आपको मैंने बता दिया बाइंग के लिए, बाइंग के लिए कैसे करना है। अच्छा, अब हम देखो अगर सेलिंग के लिए हम दोस्तों अगर देखें तो देखो सेलिंग के लिए भी फ्रेश लेवल यही है जी, ठीक है। सेल कितने के नीचे करना है, सेल बिलो, ठीक है, सेल बिलो करना है फोर्टीन थाउजेंड नाइन एट्टी के नीचे, ठीक है।
जैसे लेवल तोड़ेगा इसके नीचे सेल करना है। क्यों? क्योंकि देखो ये अगर लेवल बार बार सस्टेन कर रहा, सस्टेन कर रहा, that no doubt यह ये एक बहुत बड़ा क्रिटिकल सपोर्ट बन चुका है, ठीक है। और आपको तो पता है जब देखो क्रिटिकल सपोर्ट टूटता है तो इसका मतलब बहुत तेज़ी से हमको फॉल देखने को मिलती है। तो अगर ये टूटता है लेवल तो ये तो you can do fifteen thousand, you can just buy fifteen thousand put option जो कि इन द मनी हो जाएगा, I T M हो जाएगा, बढ़िया आपको मौका दे देगा। इस पुट ऑप्शन पर ध्यान रखिए, ठीक है। जो नीचे साइड जो आपके टारगेट होंगे, जो आपका टी वन होगा वो होगा फोर्टीन थाउजेंड नाइन हंड्रेड का, and second target would be second target would be fourteen thousand eight hundred seventy का। इन दो टारगेट के लिए आपको सेल करके चलना है निफ्टी को, ठीक है। तो निफ्टी देखो बाइंग सेलिंग इसी के, इसी लेवल के ऊपर है, आपको समझ के चलना है कि आपको क्या करना है, ठीक है। हाँ, जैसे निफ्टी फिफ्टीन थाउजेंड के लेवल के ऊपर सस्टेन कर गया, इसका मतलब आप समझ जाइए कि निफ्टी फिर से अपने न्यू हाइज जो कि पंद्रह हज़ार तीन सौ, चार सौ रीगेन करना स्टार्ट कर देगा, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। अगर हम देखो डेली के चार्ट पे देखें तो देखिए भाई डेली के चार्ट पे क्लियर कट यहाँ पे क्या बन चुका है, एंगल्फिन कैंडल बन चुका है, ठीक है। अब देखो भाई एंगल्फिन का जैसे अगर लो तोड़ेगा यानी पंद्रह, चौदह हज़ार नौ सौ साठ तोड़ेगा तो हमको डाउन साइड और जरूर देखने को मिलेगी, ठीक है। और अदरवाइज पंद्रह हज़ार यानी fifteen thousand three hundred thirty six के आसपास ऊपर, ऊपर निकलेगा तो हमको एक फ्रेश रैली देखने को मिलेगी ऑल टाइम हाई के, ऑल टाइम हाई के लिए, ठीक है। तो ये रणनीति रहेगी निफ्टी की। जानते हैं bank nifty के बारे में। देखो bank Nifty looks weak right as compare to Nifty, क्योंकि देखो bank nifty में हमने एक चीज़ पढ़ी थी, हमने आपको देखो हम आपको बाइंग के लिए बता रहे थे nifty bank nifty के लिए, bank nifty के लिए मैंने आपको nifty bank बाइंग और सेलिंग दोनों के लिए बताया था, ठीक है। bank nifty के लिए सेलिंग मैंने आपको बताया था कि देखो भाई पैंतीस हज़ार नौ सौ आठ सौ के नीचे निकलेगा तो आपको सेल करना है, ठीक है। क्या हुआ, आठ सौ के नीचे जाते ही हम, हमको एक शार्प फॉल देखने को मिली। अब देखिए, अब आपको तो पता है, देखो ये एक, एक सपोर्ट लाइन था, सपोर्ट लाइन टूट चुका है। अब क्या कहने का मतलब है, ये कितना लेवल है, छत्तीस हज़ार पचास का, यानी sell below bank Nifty thirty six thousand fifty, S L your S L would be thirty six thousand one hundred twenty. अगर उछाल मिलता है तो किसी केस में, ठीक है, उछाल मिलता है बेच के चलो बिना केसे पूछे, राइट। अच्छा, अब यहाँ पे आपका जो टारगेट वन हो जाएगा वो जगह, मतलब मान लीजिए उछाल मिल सकता है, कहाँ तक मिल सकता है उछाल, thirty five thousand eight hundred, thirty five thousand, thirty five thousand nine hundred के आसपास उछाल मिलता है, बेच के चलो। अगर आप नाइन हंड्रेड के आसपास बेचते हैं तो ऑफकोर्स सेवेंटी पॉइंट का लगा लीजिएगा, इससे ज़्यादा नहीं, ठीक है। जो आपका टारगेट वन हो जाएगा वो जाएगा थर्टी फाइव थाउजेंड सिक्स हंड्रेड का, जो आपका टारगेट टू हो जाएगा वो जाएगा थर्टी फाइव थाउजेंड फोर हंड्रेड का, ठीक है। ये चीज़ें उछाल मिलता है तो। बाकी अब देखिए, अगर मान लो अब ये क्या कहते हैं फ्लैट खोले थर्टी फाइव थाउजेंड सिक्स हंड्रेड के आसपास या फाइव हंड्रेड के आसपास जहाँ पे है अभी। अगर फ्लैट खुलता है तो भी आपको बेच के चलना है, सेवेंटी पॉइंट्स का आपको लगाना है, क्या एस एल लगाना है सेवेंटी फाइव, सेवेंटी पॉइंट्स का। एंड, uh, जो आपके टारगेट हो जाएंगे नीचे के लिए वो होंगे थर्टी फाइव थाउजेंड टू हंड्रेड का and second target would be thirty five thousand one hundred का। ठीक है, आप सुनिएगा, ये तो हो गया उछाल में बेच के चलना है। अभी अगर मान लो नीचे ही खुले तो थोड़ा अवॉइड करना है, क्योंकि नीचे आपको फ्रेश शॉर्ट सेल कब करना है, देखिए मैं आपको दिखाता हूँ। आपको फ्रेश शॉर्ट सेल कब करना है, जब, जब इसके नीचे निकल जाए। <laughs> ये आप लेवल देख पा रहे हैं, ये बहुत बड़ा क्रिटिकल लेवल है, यानी थर्टी फाइव थाउजेंड थ्री हंड्रेड के नीचे अगर नीचे निकल, अगर नीचे निकलता है, थर्टी फाइव थ्री हंड्रेड के नीचे अगर निकलता है तो ही आपको सेल बिलो करके चलना है, फ्रेश वाला। ठीक है, फ्रेश सेल करना है। एस एल हो जाएगा सेवेंटी पॉइंट्स का, जो आपका टारगेट हो जाएगा वो हो जाएगा थर्टी फाइव थाउजेंड फिफ्टी का एंड थर्टी फोर थाउजेंड नाइन हंड्रेड का आपका टारगेट टू हो जाएगा। ठीक है, टारगेट वन टारगेट टू, जैसे ये लेवल टूटता है तो दोस्तों देखिए उछाल मिलता है तो आप क्या कर सकते हैं, थर्टी सिक्स थाउजेंड के I T M put option को बाय करके चल सकते हैं। और एल्स आप क्या कर सकते हैं, थर्टी फाइव थाउजेंड, कितना, थर्टी फाइव थाउजेंड सेवन हंड्रेड या सिक्स हंड्रेड के पुट ऑप्शन में आप बाइंग करके चल सकते हैं, बढ़िया मौका हो जाएगा, बढ़िया मौका आपको मिल जाएगा। तो इन पुट ऑप्शन में ध्यान रखिएगा। अब देखिए, अब मान लो फ्रेश शॉर्ट सेल अगर करना है तो, तो एक काम करिएगा, पैंतीस हज़ार तीन सौ का पुट ऑप्शन में आप ध्यान रखिएगा, इसमें बढ़िया कमाई हो जाएगा। एस एल आप रखेंगे स्पॉट का। ठीक है, जान चुके हैं nifty bank nifty का व्यू, राइट। अब जानते हैं अपने stocks के बारे में। जो पहला stock है हमारा उसका नाम है S B I. S B I को हमको बेच के चलना है। ठीक है, क्या किया एस बी आई ने, उछाल में इसने आपको उछाल में बेच के चलना है, इसने ब्रेकडाउन कर दिया है। ठीक है, तो सेल बिलो किसके नीचे करना है, थ्री एटी फाइव के नीचे, याद sell below, excuse me, sell below three eighty five के नीचे। ठीक है, और उछाल कहीं मिल जाए टू थ्री एटी थ्री का बेच के चलिए। एस एल आप रख लीजिएगा वन पॉइंट फाइव रुपीज़ का एस एल रख लीजिएगा कहीं भी। जो आपके टारगेट हो जाएंगे, आपके जो टारगेट होंगे वो होंगे, अगर आप मान लीजिए थ्री एट्टी थ्री के आसपास बेचते हैं तो आपका जो पहला टारगेट होगा वो होगा थ्री एटी का, सेकंड टारगेट वुड बी थ्री सेवेंटी एट का। तो इन दो टारगेट के आपको बेच के चलना है एस बी आई को। ठीक है, रणनीति इसमें सेलिंग की है। फ्राइडे को भी इसमें अच्छी सेलिंग आई थी। अच्छा, यहाँ पे आप देख सकते हैं क्या हुआ था, ऊपर गया नीचे, ऊपर गया नीचे, ऊपर गया। अभी इसमें एक बड़ी कैंडल बनने को रेडी है। ठीक है, एक्सपेक्टेशन यही है। आप बाकी तीन, दो तीन रुपए का प्रॉफिट मिल जाए आप लेके बाहर आ जाइए, एक अच्छा मोमेंटम हमको बनते हुए दिख सकता है। दोस्तों सेकंड stock जाने उससे पहले के लिए एक अलर्ट है। दोस्तों जैसा कि आपको पता है कि हमारा, हमारे नाम पे एक फेक चैनल खुला है, या आप देख सकते हैं, देखिए ये हमारा ओरिजिनल चैनल है, आप देख सकते हैं sixty nine point six forty के सब्सक्राइबर हैं। ठीक है, ये आप देख सकते हैं Prabhat Trading Service, हमारा ये जेन्युइन चैनल है, ये हमारा ऑफिशियल चैनल है। यहाँ पे देख सकते हैं आप, हमारी वीडियोस मिलेगी। ठीक है, <coughs> अच्छा अभी आप देख सकते हैं मैं स्क्रॉल डाउन कर रहा हूँ, राइट। अब देखिए, अब ये जो चैनल है Prabhat trading, Prabhat trading intraday PTI, दोस्तों ये फेक चैनल है, इसको आप रिपोर्ट करो। मैं देख रहा हूं हमारे हमारे टेलीग्राम चैनल में लोग लीव कर रहे हैं, हो सकता है इसी चैनल की वजह से लोगों को गलत गलत इंफॉर्मेशन मिल रही हो, ठीक है दोस्तों। अगर आपको लॉस हो रहा है, मैं आपको बता दूं, अगर आपको हमारे नाम पे पैसा मांगा जा रहा है, आप स्ट्रिक्टली मना कर दीजिए उन लोगों को, ठीक है जी। ये, ये जो ये जो आप देख पा रहे हैं स्क्रीन के सामने, ये प्रभात ट्रेडिंग इंट्राडे, जिसके सब्सक्राइबर एक लाख दस हज़ार ग्यारह हज़ार के आसपास हैं, इसको रिपोर्ट कर दो जाके अभी के अभी, ठीक है, क्योंकि ये बंदा, ये जो भी है, ये बेवकूफ़ बना रहा है लोगों को हमारे नाम पे, <laughs> ठीक है, जाके रिपोर्ट करिए दोस्तों। ये जो बंदा है, ये जो भी है, ये क्या कर रहा है, आपको गलत गलत इन्फॉर्मेशन दे रहा है, लॉस हो रहा है, और आप क्या कर रहे हो, आप हमारा भी चैनल आप अनसब्सक्राइब कर रहे हो, यानी टेलीग्राम वाला। तो आपको हमारा ये वाला चैनल सब्सक्राइब अनसब्सक्राइब करने की आवश्यकता नहीं है। मैं देख रहा हूँ हमारे सब्सक्राइबर कम हो रहे हैं, हमारे लोग इस क्या कहते हैं लीव करके जा रहे हैं चैनल को, आप इसको लीव मत करिए दोस्तों। अच्छा, इसका एक और चैनल है ट्रेडिंग रिच वे, ये हमारा नहीं है, Prabhat Trading Service का नहीं है, ये इसी का है, इसको जाके ब्लॉक करो, इसके सब्सक्राइबर 31.9 के है, ठीक है। तो जाइए इसको ब्लॉक करिए, ठीक है, इन दोनों चैनल को, प्रभात ट्रेडिंग इंट्राडे और रिच वे ट्रेडिंग, ये दोनों हमारा नहीं है, ये फ्रॉड है, ठीक है। तो आप लोग कृपया करके हमारे चैनल को लीव मत करिए, जाइए इसको ब्लॉक करिए इस बास्टर्ड आदमी को, और इसको स्पैम करिए। जानते हैं सेकंड stock, सेकंड stock है हमारा टाटा पावर। देखिए टाटा पावर को बाय करके चलना है। देखो टाटा पावर को क्यों बाय करके, करके चलना, देखिए समझते हैं क्या हुआ है, थोड़ा समझिए। प्राइस ऊपर गया, रेंज बनाया, ऊपर गया, रेंज बनाया, ऊपर गया। अब यहाँ पर ऊपर गया था, रेंज बनाया, ऊपर जा चुका है, ठीक है, यानी प्राइस फॉर्म कर चुका है। क्या करना है, बाय करके चलना है। स्पेशली किसके ऊपर आपको बाय करके चलना है, 114 के ऊपर, तो बाय अबव 114, ठीक है। एसएल क्या होगा, टारगेट क्या होगा, मैं आपको अपडेट कर दूंगा टेलीग्राम ग्रुप में। दोस्तों टेलीग्राम ग्रुप पे नहीं जुड़े हो, जाके जुड़ जाइए हमारे टेलीग्राम ग्रुप में, जो हमारा जेन्युइन है, जो हमारा ऑफिशियल है, जो कि है Prabhat Trading Service, जिसका सब्सक्राइबर है 69.635। जाइए, इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। टाटा पावर का मैं आपको टारगेट और स्टॉप लॉस बता दूंगा टेलीग्राम ग्रुप में। जानते हैं थर्ड stock, थर्ड stock है हमारा बजाज ऑटो। बजाज ऑटो को सेल करके चलना है, क्यों? ये बजाज ऑटो में क्या हो रखा है समझते हैं प्राइस। देखो ऊपर गया, एग्जॉशन दिखा, देखिए यहाँ पे एक, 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 एक हैमर कैंडल, ठीक है, नीचे आ चुका है। अच्छा ऊपर फिर से ऊपर गया था, रेंज बना, फिर से नीचे। अब देखिए अब एक नया फ्रेश सेलिंग स्टार्ट हो चुका है बजाज ऑटो में, ठीक है, आप देख सकते हैं। तो क्या करना है अब हमें क्या करके चलना है, देखो दस मिनट के चार्ट पे आते हैं। यहाँ पे आपको क्लियर कट एक चीज़ बनते हुए दिख रखी है, ब्रेक डाउन। ये दिख रहा है आपको ब्रेक डाउन। तो क्या करके चलना है, उछाल मिले बेच के चलो, 75 पे जब तक नीचे जाए आपको उछाल मिल के, अब उछाल मिलता है, बेच के चलना है, ठीक है। तो सेल बिलो 35, 37, 75 के नीचे, ठीक है, बिलो।
एसएल क्या होगा, एसएल आपका हो जाएगा, देखिए एसएल आपका 15 पॉइंट का होगा कहीं भी, ठीक है। 15 पॉइंट का अगर आप कहीं भी, अ, कहीं भी सेल करते हो उछाल में आपका 15 पॉइंट का सेल होगा। प्राइस एक्शन देख के सेल करिएगा, ठीक है, 15 पॉइंट का। अब मान लो उछाल मिलता है, अ, 60 तक, 60 का, तो वहाँ पे दस, 10 से 15 पॉइंट का एसएल अपना रख लीजिएगा, सेल करके चलिएगा। जो आपके टारगेट होंगे मैं आपको टारगेट अपडेट कर दूंगा, टेलीग्राम ग्रुप में जाइए, जुड़ जाइए, ठीक है, हमारे चैनल में, राइट। हम आपको जेन्युइन कंटेंट देते हैं, आप हमको, हमको लीव करके मत जाइए, आप यहाँ पे ज्वाइन होइए, ठीक है। सो बजाज ऑटो का मैं आपको ट-, अ, आपको मैं, अ, एसएल तो मैंने बता ही दिया कैसे रखना है, और टारगेट मैं आपको बता दूंगा टेलीग्राम ग्रुप में, ठीक है। मार्केट खुलने से पहले, मार्केट खुलने से आधे घंटे पहले, ठीक है, 20 मिनट पहले। जानते हैं लास्ट stock, लास्ट stock है अदानी पोर्ट्स। अदानी पोर्ट्स को बेच के चलना है। देखिए एक्चुअल में हुआ क्या अदानी पोर्ट्स में, आइए समझते हैं। देखो अदानी पोर्ट्स में क्या हुआ है, बेसिकली इसमें ब्रेकडाउन हो चुका है ऐसा लेवल का, ठीक है, और एक और लेवल का देखो ब्रेकडाउन हो चुका है, वो है हमारा ये लेवल, ठीक है। आप सुनिएगा, अब एक लेवल हमको और एक लेवल एक सपोर्ट बचा रहा है अदानी पोर्ट को। क्या कौन सा सपोर्ट है, आप देख सकते हैं ये सपोर्ट है सेवन, अ, ट्वेंटी, अ, टू का, ठीक है, 722, ठीक है। एक सपोर्ट तो देखो तोड़ चुका है ये वाला, तो एक काम करना है, क्या करना है, sell below 722, SL would be 725 and जो टारगेट होगा वो मैं आपको अपडेट कर दूंगा, टेलीग्राम ग्रुप में जाइए, जुड़ जाइए, ठीक है। So this is all for today. अच्छा, अगर आप थोड़ा से एक्सपीरियंस ट्रेडर है तो 732 के आसपास भी उछाल मिले, बेच के चलो। प्राइस एक्शन आपको देखना है, मैं अपनी मैथमेटिक्स जरूर पुट करिए हमारे ट्रेड लेने से पहले, ठीक है, ठीक है। डिस्क्लेमर दे दूं मैं आप लोगों को, because आप लोग आते हैं, देखा, ट्रेड लिया, लॉस हुआ, बस भाग गए। नहीं, अपनी मैथमेटिक्स जरूर पुट करिए, ठीक है। ये एक दिन पहले का चार्ट होता है, तो 732 के आसपास भी जाता है, वहां भी बेच के चलना है। सेफली क्या रहेगा, 722 का लेवल टूटने दीजिए, तब आप इसमें सेल करिएगा। So this all for today. और इन सब के टारगेट और स्टॉप लॉस मैं आपको, अ, सही तरीके से मेंशन कर दूंगा टेलीग्राम ग्रुप में, जाइए जुड़ जाइए वहां। मैं देखो टेलीग्राम ग्रुप में और भी मैं आपको अपडेट दूंगा, लाइव मार्केट में और भी ट्रेड दूंगा, जिस प्रकार से मैंने क्या दिया था अदानी ट्रांसमिशन, हाँ एक में ऐसे हिट हुआ है एसआरटी फाइनेंस में, लेकिन बाकी बहुत बढ़िया। जुबिलेंट वुड आपने देखा, हमने आपको दिया था, बहुत बढ़िया, बहुत शानदार रहा। तो Prabhat Trading Service इसी, इसी प्रकार से आपको हेल्प करती रहेगी फ्री ऑफ कॉस्ट। और दोस्तों आज की वीडियो के लिए इतना ही। मैं प्रभात कुमार मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो कैसी लगी कमेंट सेक्शन में जरूर लिख के बताइएगा। आपको वीडियो का बेस्ट पार्ट कौन सा लगा, बेस्ट stock कौन सा लगा, कमेंट सेक्शन में जरूर लिख के बताइए। क्या सीखा आपने आज की वीडियो से जरूर लिख के बताइएगा। टिल then thank you, नमस्कार, धन्यवाद।